Tata Steel के क्वार्टर फोर के नतीजे आ चुके हैं, तो चलिए देखते हैं नतीजे कैसे हैं और डिविडेंड को लेकर के भी एक खबर है, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे तो अनाउंसमेंट आया है आज शाम को सात बज के पंद्रह मिनट पे, और टाइम अभी क्या हो रहा है ये आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो अभी तो पता चलेगा ना लोग क्या देख रहे हैं कि स्किप कर देते हैं शुरुआत से ही। चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस के रिजल्ट। यहाँ पे करोड़ में डेटा है। इनकम देखेंगे तो बहुत बड़ा डिजिट है, कंपैरिजन हम करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा इनकम है, साल दर साल इनकम कम है। एक्सपेंस अगर आप देखेंगे तो एक्सपेंस भी ज़्यादा है क्वार्टर क्वार्टर, साल दर साल थोड़ा सा कम है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे यहाँ पे कि प्रॉफिट लॉस बिफोर टैक्स कितना है। उसके पहले हम देख लेते हैं कि प्रॉफिट या loss before exceptional item and tax क्या है। तो 2403 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो कम था और एक साल पहले ज़्यादा था। तो क्वार्टर क्वार्टर देखेंगे ज़्यादा है लेकिन साल दर साल कम है। प्रॉफिट या लॉस बिफोर टैक्स देखेंगे तो 1800 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में ज़्यादा था, पिछले साल पहले भी ज़्यादा था। तो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स कम है, क्वार्टर क्वार्टर पे भी साल दर साल पे भी। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो वो क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है लेकिन साल दर साल कम है। तो हम लोगों ने कंपनी का कंसोलिडेटेड बेसिस पे रिजल्ट देख लिया, ठीक है। अब हम देखेंगे स्टैंड लोन बेसिस पे रिजल्ट, लेकिन मेरे हिसाब से नतीजे जो हैं बहुत अच्छे हैं नहीं, तो प्रेशर भी कल आ सकता है। बाकी चलिए देखते हैं स्टैंड लोन बेसिस पे रिजल्ट। करोड़ में यहाँ पे भी डेटा दिखेगा। अगर आप यहाँ कंपैरिजन करेंगे क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा इनकम है, साल दर साल इनकम कम है। एक्सपेंस देखते हैं तो एक्सपेंस क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है, साल दर साल कम है। और यहाँ पे profit loss before exceptional item tax कितना है, छः हज़ार सत्तावन करोड़ का, पिछले क्वार्टर से ज़्यादा है प्रॉफिट और पिछले साल से कम है। और अगर आप फाइनल यहाँ देखेंगे नेट प्रॉफिट क्या आ रहा है तो 4050 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में ज़्यादा था, एक साल पहले भी ज़्यादा था। तो यहाँ पे जो आपको प्रॉफिट है वो कम देखने को मिल रहा है। क्वार्टर क्वार्टर भी जो परफॉर्मेंस है वो निराश वाला है, साल दर साल भी जो परफॉर्मेंस है वो निराशाजनक है, यानी स्टॉक में थोड़ा सा आपको प्रेशर देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे एक और अनाउंसमेंट है, कंपनी तीन रुपये साठ पैसे पर शेयर का डिविडेंड अनाउंस कर रही है। तो बस ये देखना होगा, ये जो डिविडेंड की खबर है, मार्केट अगर इसको ज़्यादा मतलब सीरियसली लेता है तो गिरावट नहीं होगी उतनी, लेकिन अगर यहाँ पे रिज़ल्ट के बेसिस पे मार्केट में आपको गिरावट देखने को भी मिल सकती है रिज़ल्ट के बेसिस पे। मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा स्टॉक को गिरना नहीं चाहिए, नहीं गिरना चाहिए, क्योंकि डिविडेंड एक बहुत बड़ा, मतलब कंपनी गेम खेल गई, अच्छा दिमाग लगाया।
रिजल्ट ख़राब आ गया तो इन्होंने डिविडेंड अनाउंस कर दिया, जिससे क्या हो कि आप खुद सोचिए, कभी आपने ऐसा देखा डिविडेंड अनाउंस हुआ है और उसके बाद स्टॉक जो है नीचे खुल रहा है? ऐसा तो होता नहीं। हाँ, रिकॉर्ड डेट के बाद ऐसा हो जाता है, लेकिन जब अनाउंसमेंट आता है स्टॉक खुलता ही छः सात परसेंट ऊपर है। तो कल देखने की बात है क्या होगा, लेकिन मेरे हिसाब से अगर डिविडेंड की खबर ना आती ना तो मार्केट में यानी इस स्टॉक में प्रेशर आता, लेकिन क्योंकि डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट है इस वजह से मुझे लग रहा है कि स्टॉक कल थोड़ा सा अच्छा भी परफॉर्म करते हुए देखने को मिल सकता है या फिर फ्लैट भी दिख सकता है। ठीक है, चलिए अब चार्ट भी देख लेते हैं। तो अगर मान लेते हैं यहाँ पे बाई चांस गिरावट हुई तो स्टॉक में आपको 172 तो आ ही जाएगा आराम से। अगर गिरावट होती है तो गिरावट होती है 168.50 तक आ सकता है स्टॉक, लेकिन मुझे नहीं लगता वहाँ तक स्टॉक आएगा। मुझे लग रहा है स्टॉक 178 को कल क्रॉस कर सकता है। और अब बात करते हैं SJVN के बारे में, क्योंकि इस कंपनी के भी क्वार्टर फोर के नतीजे आ चुके हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें कैसे रिजल्ट कंपनी ने पेश किए हैं। तो कंसोलिडेटेड बेसिस पर रिजल्ट देखेंगे, लाख में यहाँ पे डेटा दिखेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 573 करोड़ का इनकम इस क्वार्टर में हुआ है, पिछले क्वार्टर में 607 करोड़ का, एक साल पहले पाँच सौ बयासी करोड़ का। तो इनकम यहाँ पे कम हुई क्वार्टर क्वार्टर, साल दर साल भी इनकम कम है। एक्सपेंस अगर हम देखें यहाँ पे तो एक्सपेंस जो है 606 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 409 करोड़, एक साल पहले चार सौ सॉरी तीन सौ अट्ठाईस करोड़। तो यहाँ पे देखेंगे एक्सपेंस कंपनी ने बहुत ज़्यादा खर्च कर दिया है, ये तो अच्छी बात नहीं है। इनकम देखेंगे, इनकम भी अच्छी जनरेट नहीं है, एक्सपेंस भी ज़्यादा खर्च कर दिया है, तो प्रॉफिट कहाँ से ही होगा ज़्यादा। तो प्रॉफिट अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स केवल इकहत्तर करोड़ का देखने को मिल रहा है। पिछले क्वार्टर में एक सौ चौहत्तर करोड़ का था, एक साल पहले दो सौ बयालीस करोड़ का था। अब ये जो भी डिजिट है ना, जैसे three one seven one three nine लिखा हुआ है, तो ये जो डिजिट है इसमें हम क्योंकि लाख में डेटा प्रेजेंट है, ठीक है, तो अगर हम उसको करोड़ में पढ़ना चाहते हैं तो लास्ट की दो डिजिट हमें हटानी पड़ेगी, वो बचेगा करोड़ में। तो इसीलिए मैं इसको सेवेंटी वन करोड़ बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं बता दूँ क्योंकि कुछ लोगों को नहीं पता होता है। नेट प्रॉफिट अगर देखेंगे इकसठ करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में वन थर्टी एट करोड़, एक साल पहले सत्रह करोड़। रिजल्ट अच्छे नहीं है क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर कंपनी के रिजल्ट अच्छे माने जाते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा निराशाजनक परफॉर्मेंस देखने को मिला है। अब स्टैंड लोन भी देख लेते हैं, ज़्यादा इम्पैक्ट तो कंसोलिडेटेड बेसिस पे रहता है। लाख में यहाँ पे डेटा प्रेजेंट है, इनकम देखेंगे क्वार्टर क्वार्टर भी कम है, साल दर साल भी कम है। एक्सपेंस अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक्सपेंस क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है, साल दर साल ज़्यादा है, मतलब खर्चा कंपनी ने बहुत ज़्यादा पता नहीं क्यों कर दिया आपकी बार। अगर नेट प्रॉफिट देखेंगे तो वो कम है, क्वार्टर क्वार्टर साल दर साल ज़्यादा है। ओवरऑल निगेटिव रिजल्ट्स हैं, बहुत अच्छे नहीं हैं, स्टॉक में हो सकती गिरावट।
तो स्टॉक में कल प्रेशर आ सकता है मेरे हिसाब से 135 पहला सपोर्ट रहेगा, अगर इसको भी स्टॉक क्रॉस करता है 128 तक आ सकता है, ठीक है। अब जिन्होंने पहले से ख़रीद के रखा है बुरा मत मानिए, रिजल्ट जैसे आए वैसे ही मैं बता रहा हूँ। अच्छे नतीजे नहीं तो सपोर्ट की बात करेंगे ना, सिंपल सी बात है। बाकी हाँ, बाकी एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पे अभी तक नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और जो भी वीडियो प्रीवियस है उन सभी को वॉच करिए, क्योंकि जो स्टॉक हम बताते हैं अगले एक से दो दिन में उनमें अच्छा एक्शन देखने को मिलता है, अन्यथा उसमें ऐसे ही चला जाता है। अगर आप सारी वीडियो वॉच करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस स्टाइल की हम लोग ट्रेडिंग करते हैं, वो भी कैश में करते हैं। ये निफ्टी बैंक निफ्टी वालों की तरह नहीं कि वो पाँच पॉइंट का एसएल लगा रहे हैं, सौ पॉइंट हज़ार पॉइंट कैप्चर कर रहे हैं, वन रेशियो ट्वेंटी, ये सब खेल नहीं है अपना। हम लोग अच्छे तरीके से काम करते हैं, अच्छे सेगमेंट में काम करते हैं, ज़्यादा रिस्क नहीं लेते हैं और प्रॉफिट भी बन जाता है। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम stocks की एनालिसिस साझा करते हैं, स्टॉक अच्छा परफॉर्म वहाँ पे भी जो हम बताते हैं कर जाता है परफॉर्म। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और तो बस यही है, SJVN में 135 एक सपोर्ट है जो कि ब्रेक हो भी सकता है जल्दी, और उसके बाद देखेंगे 130 के आसपास एक सपोर्ट है, 130 128। तो ये कुल मिला के बात है। तो प्रेशर के आने की चांस थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही है। बाकी एक्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, at the rate Chaudhary Varun लिखेंगे तो वहाँ पे हम आपको टॉप पे देखने को मिलेंगे। स्पेस नहीं है बीच में, स्पेस नहीं है, स्पेस नहीं है।